आज की ये मशरूम की सब्जी आप सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। मेरे घर में मेरे हस्बैंड को भी बहुत ज़्यादा पसंद है ये। यहाँ पे मैंने छत्ता वाला मशरूम लिया है, जिसे अच्छे से साफ़ करके कट कर लिया है मैंने और धो लिया है अच्छे से पानी से। धो करके पानी निचोड़ लेंगे। उसके बाद इसके ऊपर डालेंगे आधी छोटी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, साथ ही नमक स्वाद अनुसार, एक चम्मच सोया सॉस डालेंगे, एक से डेढ़ चम्मच डालेंगे रेड चिली सॉस, एक चौथाई छोटी चम्मच के आसपास डाल देंगे इस पर काली मिर्च पाउडर, चार चम्मच डालेंगे इसके ऊपर कॉर्नफ्लावर, जिसे कॉर्न स्टार्च भी बोलते हैं, पर आप चाहें तो दो चम्मच कॉर्नफ्लावर, दो चम्मच मैदे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इन्हें हम हल्के हाथों से मिलाएंगे। मशरूम भींगा हुआ है तो इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, पर अगर आपको लगे कि आपका जो मशरूम है ज़्यादा ड्राई है तो आप कुछ बूंदे पानी के डाल सकते हैं, इसके ऊपर कुछ छींटे डाल सकते हैं पानी के। यहाँ पे हमने इसे अच्छी तरह से मिला लिया है, अच्छे से कोट कर लिया है इसे, और अब हमें इसे फ्राई करना है। तो तेल गरम हो चुका है, तेल में एक एक करके ये जो मशरूम है इसे डालेंगे। हाई फ्लेम पे ही हम इसे फ्राई करेंगे। इस तरह से आप मशरूम अपने घर में एक बार ज़रूर बनाइएगा, आप सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। ये जो बटर मशरूम होता है ना, उससे कई गुना ज़्यादा टेस्टी ये वाला मशरूम लगता है खाने में, तो आप इसे ज़रूर बनाइएगा। अभी बरसात का मौसम है ना, तो अभी आपको बहुत ही आसानी से मार्केट में मिल जाएगा। यहाँ पे बहुत ही बढ़िया कलर आ चुका है, गोल्डन कलर का हो चुका है ये, तो इसे हम तेल से निकाल लेंगे। ऐसे ही आपको इसे फ्राई करना है गोल्डन कलर आने तक और हाई फ्लेम पे। अब बचा हुआ जो मशरूम है ना, उसे भी हम डालेंगे तेल में और इसे भी इसी तरह से गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। एक बार में जितना मशरूम आ जाए तेल में आप उतना ही डालें, बहुत ज़्यादा ना डालें, और इस तरह से पलटते हुए आप इसे फ्राई कर लें। तो यहाँ पे बहुत अच्छे से ये फ्राई हो चुका है। अब इसे भी हम निकाल लेंगे। आप चाहें तो ये जो मशरूम है ना, इसे आप ऐसे भी फ्राई करके खा सकते हैं, ये ऐसे भी बहुत ही बढ़िया लगता है खाने में। अब हम इसके लिए सॉस तैयार करेंगे। तो यहाँ पे जो कढ़ाई में तेल है ना, इसे हम कम कर लेंगे क्योंकि ज़्यादा तेल है। तेल कम करने के बाद इसमें डालेंगे हम यहाँ पे सात से आठ लहसुन की कली, जिसे मैंने बारीक कट कर लिया है। आधा इंच अदरक का टुकड़ा डाल देंगे बारीक कट करके। तीन से चार हरी मिर्च डालेंगे, इसे भी हम कट करके डालेंगे। जैसे ही हल्का गुलाबी होगा यहाँ पे लहसुन, हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज। तो इस रेसिपी के लिए मैंने दो प्याज का इस्तेमाल किया है, जिसमें से बीच वाला जो प्याज का हिस्सा होता है ना, उसे मैंने इस तरह से बारीक कट करके इसमें डाला है और ऊपर वाले हिस्से को मैंने स्लाइस में कट किया है, यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये दो प्याज है जिसे मैंने स्लाइस में कट किया है और एक शिमला मिर्च डाल देंगे, इसे भी स्लाइस में कट करके अच्छी तरह से मिलाते हुए चलाते हुए इसे हम दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पे पकाएंगे।
दो मिनट के बाद डालेंगे इसमें काली मिर्च पाउडर आधी छोटी चम्मच, नमक स्वाद अनुसार डाल देंगे। तो ध्यान रखिए कि मशरूम में नमक है तो उसी हिसाब से डालेंगे। यहाँ पे एक चौथाई छोटी चम्मच के आसपास डालेंगे चीनी, इससे कलर बहुत बढ़िया आएगा और साथ ही साथ जो हम सॉस इस्तेमाल करेंगे ना तो उसके टेस्ट को बैलेंस करेगा। अच्छी तरह से इन सारी चीज़ों को मिलाएंगे और अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच, एक बड़ा चम्मच विनेगर, दो चम्मच डालेंगे टोमेटो सॉस, एक चम्मच डाल देंगे इसमें हम रेड चिली सॉस। आप चाहें तो ग्रीन चिली सॉस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे एक चम्मच डालेंगे सोया सॉस और यहाँ पे एक से डेढ़ चम्मच हम डाल देंगे शेजवान चटनी। इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। तो अगर है शेजवान चटनी तो आप ज़रूर डालें, नहीं है तो फिर आप इसे स्किप कर सकते हैं। अच्छी तरह से मिलाते हुए एक मिनट के लिए इन्हें पकाएंगे, ज़्यादा देर नहीं पकाना है, बस एक मिनट के लिए हमें पकाना है। अब लेंगे एक कटोरी में एक चम्मच यहाँ पे कॉर्नफ्लावर और इसमें ज़रा सा पानी डाल करके इसका घोल तैयार करेंगे और इस घोल को हम डाल देंगे इस पैन के अंदर। इससे ना क्या होगा कि जो सॉस है वो थिक होगा और अच्छे से मशरूम के ऊपर जो सॉस है वो कोट होगा। तो यहाँ पे बस एक चम्मच ही आपको डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है, नहीं तो बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाएगा ये। अब इसमें हम अच्छी तरह से मिलाने के बाद इसमें जो मशरूम है इसे डाल देंगे और हाई फ्लेम पे ही हम इसे पकाएंगे लगभग एक से दो मिनट के लिए, ज़्यादा देर नहीं, बस दो मिनट के लिए इसे चलाते हुए पका लेंगे। मैं इसे ड्राई रख रही हूँ, आप चाहें तो इसे ग्रेवी वाला भी बना सकते हैं। तो आप यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल लें। यहाँ पे मशरूम जो है वो बिल्कुल रेडी हो चुका है बनकर। आप देख सकते हैं कितना आसान है इसे बनाना। आप इस तरह से मशरूम ज़रूर बनाइएगा अपने घर में, आप सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। आप इसे स्टार्टर में खा सकते हैं या फिर आप इसे पराठों के साथ भी खा सकते हैं, तो ज़रूर से ट्राई करें। तो कैसी लगी मशरूम की ये रेसिपी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और यहाँ पे मैं एक मशरूम टेस्ट कर रही हूँ कि ये कैसा बना है, क्योंकि दिखने में बहुत ही ज़्यादा यम्मी लग रहा है ये। तो सच में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है दोस्तों। आप इसे ज़रूर बनाइएगा इस तरीके से अपने घर में, आप सबको बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। और हाँ, सबसे ज़रूरी चीज़ कि अगर आपको ऐसे ही आसान रेसिपी देखनी है मेरे इस चैनल पे तो आप मेरे इस पेज को फॉलो ज़रूर करें।